जी हां दोस्ता आप सभी को बता दे सुशान सिंग राजपूच जी केस में अभी तक देखने को मिला था किस परकार से सभी लोग असली रिपोर्ट का इंतजार कर रहे थे कि कब उनकी पोश्ट माटम के असली रिपोर्ट सामने आती है उनकी अभी तक कई सारी डोक्टर्स की रिपोर्ट और उनके अनुसार जो भी बताया गया है ये वही बताया है कि गला गुटने की वज़े से ही उन्होंने उनकी जान गई है जिस कार से उन्होंने अपनी फासिल लगाए थी उसके बाद ही उनकी जान गई है इस केस में कि उनकी जान किसी और वज़े से गई है बलकि उनकी जान गई नहीं है उनकी जान ली गई है इसके पीछे किसी साजिस का हाथ है लेकिन उस साजिस का परदा फाश कब होता है उस रंजिस का जो जिसकी खिलाव यानि सुशान सिग राजपूची के खिलाव जो रच जान गई है किसी और वज़े से नहीं बलकि दम घुटने की वज़े से गई है इसके बाद मुंबई पुलिस ने बात भी साफ कर दी है कि जितनी वैपसाइट्स और जितने भी मीडिया कर्मी अभी तक अपनी सुत्रों के मताबिक रिपोर्ट्स दे रहे थे कि इस वज़े से इस वज़े से जानगी अब उन सभी पर रोक लगती भी दिखाए देगी केस वही सामने निकल कर आएगा जो मुंबई पुलिस द्वारा सामने लाया जाएगा यानि कि अभी तक तेश लोगों से कुछ मिल्कुल मिलाकर पूस ताच रही है उनके मताबिक जितना ही पताया तो ये मामला पूरी तरीके से अपने ही जान लेने को लेकर बताया जा रहा ना कि किसी ने उनकी जान ली है तो शुषान सिंग राजपूर जी केसमा अभी तक सबसे बड़ा खुलास यही हुआ है कि उनकी जो जान गई है वो दम घुटने की वज़े से हुई है और उनकी समय में भी कि मैं किस वज़े से जा रहा हूं यह तक सुषान सिंग राजपूर जी ने नहीं लिखा यह सबको चोकाने वाली खबर यानि सबको चोकाने वाला एक हाथसा रखता है क्योंकि सुषान सिंग राजपूर जी में अपने अंतिन समय में भी सच बताते हुए नहीं आशा करते हैं दोस्तों हमारी जानकारी पसंद आई होगी और अब तक सबसे बड़ा खुलास यही है कि उनकी दम गुटने की वज़े से ही उनकी जान गई है ना कि किसी और ने ली है जो मुंबई प्रिस के द्वारा अभी तक बताया गया है उनकी फाइनल डिपोर्ट्स में ऐसी और खबरों के लिए हमारे सथ बने दाए धन्यवाद दोस्तों